अध्याय चार फिर जब प्रभू को मालूम हुआ कि फरीसियों ने सुना है कि येशु युहन्ना से अधित चेले बनाता और उन्हें बब्तिस्मा देता है यद्पी येशु आप नहीं बरन उसके चेले बब्तिस्मा देते थे तब वो येहुदिया को छोड़ कर फिर गलील को चला गया और उसको सामरिया से होकर जाना आवश्य था सो वो सुखार नाम सामरिया के एक नगर तक आया जो उस भूमी के पास है जिसे याकूब ने अपने पुत्र यूसुफ को दिया था और याकूब का कुवा भी वहीं था सो येशु मार्ग का थका हुआ उस कुवे पर यूहीं बैठ गया ये बात छटे घंटे के लगभग हुई इतने में एक सामरी इस्त्री जल भरने आई येशु ने उससे कहा मुझे पानी पिला क्योंकि उसके चेले तो नगर में भोजन मोल लेने को गए थे उस सामरी इस्त्री ने उससे कहा तू येहूदी होकर मुझ सामरी इस्त्री से पानी क्यों मांगता है क्योंकि यहूदी सामरियों के साथ किसी प्रकार का वेहवार नहीं रखते थे यिशु ने उत्तर दिया यदि तू परमेश्वर के वर्दान को जानती और ये भी जानती कि वो कौन है जो तुझसे कहता है मुझे पानी पिला तो तू उससे मांगती और वो तुझे जीवन का जल देता स्त्री ने उससे कहा हे प्रभू तेरे पास जल भरने को तो कुछ है भी नहीं और कुवा गहरा है तो फिर वो जीवन का जल तेरे पास कहा से आया क्या तु हमारे पिता याकूब से बड़ा है जिसने हमें कुवा दिया और आप ही अपनी संतान और अपने टूरों समित उसमें से पिया यिश्यो ने उसको उत्तर दिया कि जो कोई ये जल पियेगा वो फिर पियासा होगा परन्तु जो कोई उस जल में से पियेगा जो मैं उसे दूँगा वो फिर अनंत काल तक पियासा न होगा वरन जो जल मैं उसे दूँगा वो उसमें एक सोता बन जाएगा जो अनंत जीवन के लिए उमरता रहेगा स्त्री ने उससे कहा हे प्रभू वो जल मुझे दे ताकि मैं पियासी ना हूँ और ना जल भरने को इतनी दूर आउँ येशु ने उससे कहा जा अपने पती को यहां बुलाला स्त्री ने उत्तर दिया कि मैं बिना पती की हूँ येशु ने उससे कहा तू ठीक कहती है कि मैं बिना पती की हूँ क्योंकि तू पांच पती कर चुकी है और जिसके पास तू अब है वो भी तेरा पती नहीं है ये तू ने सच कहा है स्त्री ने उससे कहा हे प्रभू मुझे ग्यात होता है कि तू भविश्य द्वक्ता है हमारे बाब दादा ने इसी पाहाड पर भजन किया और तुम कहते हो कि वो जगा ज़ा भजन करना चाहिए यरुशलेम में है येशु ने उससे कहा हे नारी मेरी बात की प्रतीतिकर कि वो समय आता है कि तुम न तो इस पाहाड पर पिता का भजन करोगे न यरुशलेम में तुम जिसे नहीं जानते उसका भजन करते हो और हम जिसे जानते हैं उसका भजन करते हैं क्योंकि उद्धार यहूदियों में से है, परंतु वो समय आता है, वरन अब भी है, जिसमें सच्चे भक्त पिता का भजन आत्मा और सच्चाई से करेंगे, क्योंकि पिता अपने लिए ऐसे ही भजन करने वालों को धूंडता है, परमेश्वर आत्मा है, और अवश्य है कि उसके भजन करने वाले आत्मा और सच्चाई से भजन करें, इश्यू ने उससे कहा, मैं जानती हूँ कि मसीह जो कृस्तुस कहलाता है, आने वाला है, जब वो आएगा, तो हमें सब बातें बता देगा, येश्यू ने उससे कहा, मैं जो तुझ से बोल रहा हूँ, वही हूँ, इतने में उसके चेले आ गए, और अचंभा करने लगे, कि वो इस्तुरी से बातें कर रहा है, तो भी किसी ने ना कहा, कि तु क्या चाहता है, या किसली उससे बातें करता है, तब इस्तुरी अपना घड़ा छोड़ कर नगर में चली गई, और लोगों से कहने लगी, आओ, एक मनुश्य को देखो, जिसने सब कुछ जो मैंने किया, मुझे बता दिया है, कहीं यही तो मसी नहीं है, वे नगर से निकल कर उसके पास आने लगे, इतने में उसके चेले यिश्यू से ये बिनित करने लगे कि, हे रबी, कुछ खा ले, परंतु उसने उनसे कहा, मेरे पास खाने के लिए ऐसा भोजन है, जिसे तुम नहीं जानते, तब चेलो ने आपस में कहा, क्या कोई उसके लिए कुछ खाने को लाया है, यिश्यू ने उनसे कहा, मेरा भोजन ये है, कि अपने भेजन वाले की इच्छा के अनुसार चलूं, और उसका काम पूरा करूं, क्या तुम नहीं कहते, कि कटनी होने में अब भी चार महीने पड़े हैं, देखो, मैं तुम से कहता हूं, अपनी आखें उठाकर, खेतों पर द्रिष्टी डालो, कि वे कटनी के लिए पक चुके हैं, और क कि बोने वाला और काटने वाला, दोनों मिलकर आनंद करें, क्योंकि इस पर ये कहावत ठीक बैठती है, कि बोने वाला और है, काटने वाला और, मैंने तुम्हें वो खेत काटने के लिए भीजा, जिसके लिए तुमने परिश्रम नहीं किया, औरों ने परिश्रम किया, और तुम उनके परिश्रम के फल में भागी हुए उस नगर के बहुत सामरियों ने उस तरीके कहने से जिसने ये गवाही दी थी के उसने सब कुछ जो मैंने किया है मुझे बता दिया विश्वास किया तब जब ये सामरी उसके पास आए तो उससे बिनिती करने लगे कि हमारे यहां रह सो वो वहाँ दो दिन तक रहा और उसके बचन के कारण और भी बहुतेरों ने विश्वास किया उन्होंने उस तरी से कहा अब हम तेरे कहने ही से विश्वास नहीं करते क्योंकि हमने आप ही सुन लिया और जानते हैं कि यही सचमुच में जगत का उद्धार करता है फिर उन दो दिनों के बाद वो वहां से कूच करके गलील को गया क्योंकि यिशु ने आप ही साक्षि दी के भविश्य द्वक्ता अपने देश में आदर नहीं पाता जब वह गलील में आया तो गलीली आनंद के साथ से मिले जितने काम उसने येरुशलेम में पर्व के समय किये थे उन्होंने उन सब को देखा था क्योंकि वे भी पर्व में गये थे तब वो फिर गलील के काना में आया जहां उसने पानी को दाखस बनाया था वहाँ राजा का एक कर्मचारी था, जिसका पुत्र कफर नहों में बीमार था वह यह सुनकर के यिशु यहूदिया से गलील में आ गया है, उसके पास गया और उससे बिनती करने लगा कि चल कर मेरे पुत्र को चंगा कर दे क्योंकि वो मरने पर था, येशू ने उससे कहा, जब तक तुम जिन और अधुभुत काम न देखोगे, तब तक कदापी विश्वास न करोगे, राजा के कर्मचारी ने उससे कहा, ए प्रभु, मेरे बालक की मृत्यू होने से पहले चल, येशू ने उससे कहा, जहा तेरा रही हुई बात की प्रतिती की, और चला गया, वो मार्ग में जाही रहा था के उसके दास उससे आ मिले, और कहने लगे के, तेरा लड़का जीवित है, उसने उनसे पूछा, किस घड़ी वो अच्छा होने लगा, उन्होंने उससे कहा, कल सात्वे गंटे में उसका जवर उत तेरा पुत्र जीवित है, और उसने, और उसके सारे घराने ने विश्वास किया, ये दूसरा आश्चरी कर्म था, जो येशु ने यहूदिया से गलेल में आकर दिखाया, आश्चरी गप्छा नें शाने क्याने कि दूसुण वो ये वो ये। दूसरा होने झाल आकर दोत्के सक्द्टेब सही होने जा सिस्वाँेते विर से पुर खिरा इंदी वेश्चर बदेर से लिलगाए, जब कर दोत्यों प्द्चर से सूज़द्रा, जून ओआए, से साफ